हेलो फ्रेंड्स, Bhai behan mummy vlogs में सभी का स्वागत करती हूँ। उम्मीद करती हूँ अच्छे हेल्थ में होंगे, अपने परिवार का ख्याल भी रखते होंगे। तो यहाँ राधिका के पापा राधिका को समर के घर में एंट्री दिलवाने के लिए बुलाए हैं अंकित को कि अंकित कोई सोल्यूशन निकाले। और अंकित ने सोल्यूशन निकाला है क्या फ्रेंड्स, गुनगुन के बच्चे को मारने की। तो गुनगुन के बच्चे को मारने के लिए उसने दी एक ऐसी बाबा की जड़ी बूटी राधिका के पापा को, जो राधिका के पापा ने गुनगुन को खिलाया और गुनगुन हो गई है बेहोश। मुझे तो एक चीज़ यहाँ समझ में नहीं आ रहा है कि ये जो अंकित बैग में लेके घूम रहा है, ये क्या इसका पार्ट टाइम जॉब भी है क्या? क्योंकि इसने तो राधिका के पापा को कहा ऐसे कितने बच्चों को मैंने खलास करवाया है। तो ये सुनकर तो मुझे इतना हंसी आने लगा कि ये इंसान करता क्या है, इसका क्या ये जॉब है, ये पार्ट टाइम जॉब है कि ये सिर्फ गुनगुन के लिए स्पेशलिटी है कि ये बैग में लेके घूम रहा है राधिका के पापा को देने के लिए। एनीवेज फ्रेंड्स, मुझे तो नहीं लगता कि अंकित भी राधिका गुनगुन का असली भाई है, क्योंकि खून के रिश्ते ऐसे होते हैं, आप चाहे जितने भी बुरे क्यों ना हो भाई बहन, मगर खून के रिश्ते तो खून के रिश्ते होते हैं। हम इतना नहीं गिर सकते अपने भाई बहन के लिए, चाहे वो लाख बुरे हों। अब देखते हैं राधिका के पापा ने ये जो किया है बहुत गलत किया है। मैं as a mother, as a woman, मुझे ये चीज़ गलत लगा, क्योंकि एक नवजात शिशु, शिशु जो दुनिया में आया नहीं है उसे पेट में मार देना एक गलत बात है, और उसकी माँ को बिना बताए ये तो और भी अपराध है। तो राधिका के पापा ने अपनी बेटी का घर संभालने के लिए, अपनी बेटी का घर बचाने के लिए ये बहुत गलत उन्होंने कर दिया। अंकल, आपने बहुत गलत किया, मैं राधिका के पापा को बोलूँगी आपको ये चीज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि आप इतने अच्छे इंसान हैं। अंकित से मैं एक्सपेक्ट कर सकती हूँ, क्योंकि अंकित है ही बुरा इंसान, वो कभी कभार भूले भटके थोड़ा अच्छाई कर देता है, वो बात अलग है, पर उसके से मैं ये सब चीज़ मैं अ, उसके लिए जायज़ है, वो ये सब करेगा ही करेगा, क्योंकि उसको ये सभी करना आता है। पर आप इतने अच्छे इंसान हो गए, ये सब करोगे, मैं नहीं एक्सपेक्ट की थी। एनीवेज, आपने जो ये किया, अब देखिए इसका परिणाम क्या निकलता है, क्योंकि अंकित अभी आपका साथ दे रहा है, कल अंकित आपका साथ देगा कि नहीं देगा ये बोलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हम सब जानते हैं फ्रेंड्स कि अंकित दल बदलू इंसान है और वो कभी भी किसी का साथ परमानेंटली नहीं देता है। जो अपनी बहन का नहीं है वो राधिका के पापा का क्या होगा, ये बात तो आपने समझी है ना। तो इसीलिए मैं तो जानती नहीं हूँ कि अंकित कितना क्या साथ देगा राधिका के पापा का, पर राधिका के पापा ने जो किया इसके लिए राधिका के पापा अब देखते हैं क्या होता है। मेरे पास तो कोई वर्ड्स भी नहीं है बोलने के लिए अभी कि ये क्या किए उन्होंने। तो एनीवेज, गुनगुन तो वो खा के हो गई है बेहोश। अभी देखते हैं आगे क्या होता है और जो भी होगा हम सब मिलके ही देखेंगे। तो जिसको मेरा आज का vlog अच्छा लगा प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, और जो भी चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।